हेलो एवरीवन, नमस्कार एंड welcome to समाधान। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हम लोग एनटीए यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं और इसमें हम लोग बात करने वाले हैं जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में एडमिशन होने वाला है। तो आप सबको जैसे ही मैंने बताया था कुछ दिन पहले ही कि इस पर जो ऑफिशियल अपडेट आया था कि सबका कॉमन एग्जामिनेशन होगा, सी होगा, कॉमन सेंट्रल यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन होगा, तो उसी के रिगार्डिंग एक फुल नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें आपका पता चलेगा कि कब से कब आपका फॉर्म ऑनलाइन किया जाएगा, कौन कौन से syllabus होंगे इसके और क्या एग्जाम का पैटर्न होगा। इन सारी चीज़ों को हम लोग इसमें एक एक करके क्लियर करेंगे। इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ताकि इससे जुड़ी आगे की जो भी अपडेटें आएंगी आपको समय से मिल जाएंगी। अब चलिए मैं नीचे आपको स्क्रॉल करके दिखाता हूँ क्या अपडेट आया है। यहाँ से मैं नीचे स्क्रॉल करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, पब्लिक नोटिस cuet 2022 डेटेड छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस, conduct of the common university entrance test cuet, यानी ये जो कॉमन टेस्ट होगा उसी के रिगार्डिंग ये नोटिफिकेशन है। तो चलिए इसको डाउनलोड करते हैं और फिर नोटिफिकेशन आपको ले चल के दिखाते हैं वहाँ पे क्या अपडेट आया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस है। यहाँ पे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी का लोगो है और यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ ग्रांट कमीशन यूजीसी का लोगो है। और देख सकते हैं सब्जेक्ट में conduct of common universities entrance test cuet UG 2022 for under graduate programs in central universities for the academic session 2022-23। और यहाँ पे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के बारे में लिखा गया है, तो इसको पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल में और करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, लिखा गया है national testing agency has been entrusted with the responsibility of conducting the undergraduate entrance test for all the central universities for the academic session 2022-23 cuet will provide a single window opportunity to students to seek admission in of the central universities across the country. मतलब कि यहाँ पे सिंगल विंडो यानी यही चीज़ बोला जा रहा है कि कॉमन टेस्ट लेगा एनटीए और ताकि वहाँ से आपका किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो वहाँ से एक टेस्ट के माध्यम से ले सकते हैं। आगे देख सकते हैं the cuet UG 2022 will be conduct in computer based test, यानी आपका जो एग्जामिनेशन होगा वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, सीबीटी होगा और ये अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए होगा जो कि सेवरल जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है उसमें आपका एडमिशन होगा। यहाँ से नीचे मैं स्क्रॉल करता हूँ, आगे की चीज़ें दिखाता हूँ आपको। और देखिए यहाँ से मैं जैसे ही स्क्रॉल करूँगा नीचे तो फिर आपको दिखाता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे मित्रों हम लोग बात कर लेंगे जो इंपॉर्टेंट डेट्स है। आप ऑनलाइन एप्लीकेशन देख सकते हैं यहाँ पे दो चार दो हज़ार बाईस यानी दो अप्रैल से आपका फॉर्म फिलअप शुरू हो जाएगा होना। और यहाँ से देख सकते हैं जो अब बाकी का अपडेट्स आपको इस वेबसाइट से मिलेंगी, H T T P S semicolon C U E T Samarth dot A C dot in, इस वेबसाइट को आप विजिट करते रहेंगे। हालांकि जो भी अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा। और यहाँ से देख सकते हैं कि आपका इंपॉर्टेंट डेट्स पे ध्यान देना है आपको। दो चार बाईस से एप्लीकेशन शुरू होगा और तीस अप्रैल तक आपका एप्लीकेशन ऑनलाइन लिया जाएगा। आगे इसमें स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं syllabus की बात कर लें, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है साथियों, इस पर जरूर ध्यान दीजिए आप। जो syllabus examination structure for C U T U G दो हज़ार बाईस, तो सी यू टी दो हज़ार बाईस जो है इसमें चार सेक्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। देखिए पहला सेक्शन है जो सेक्शन वन है, इसमें तेरह लैंग्वेज होंगे, और सेक्शन वन बी इसमें उन्नीस लैंग्वेज होगा, और सेक्शन सेकेंड होगा जो इसमें सत्ताईस डोमेन होंगे स्पेसिफिक सब्जेक्ट का, और थर्ड जो सेक्शन होगा वो जनरल टेस्ट होगा। अब चलिए एक एक करके डिटेल में इसको जानते हैं कि ये आखिर सेक्शन में क्या बता रहा है यहाँ पे। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है choosing options from each section is not mandatory, choice based such match the requirements of the desired university. देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है जो चारों सेक्शन है ना, तो ये जरूरी नहीं है कि सबको ही देना है। आप जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उसमें कौन कौन सा एलिजिबिलिटी चाहिए, कौन कौन सा सेक्शन में आपको अपियर होना है, वो आपके ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगा वहाँ से। हालांकि उसके लिए भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक नहीं होना है। जैसे यूनिवर्सिटीज अपना अपना अपडेट डालेंगी मैं आपको बता दूंगा। और यहाँ से हो सकता है कि मान के चलिए जैसे जी आपको अगर बी एच यू में लेना है तो हो सकता है इसमें से दो ही सेक्शन का वो ले, किसी दो सेक्शन का ले, किसी तीन सेक्शन का ले, तो वो बात की बात है, जब अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। हालांकि पैनिक नहीं होना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो डिटेल में है, यहाँ पे जो सेक्शन वन ए होगा इसमें आपको तेरह लैंग्वेज होंगे, डिफरेंट लैंग्वेज होंगे, और इसमें से कम से कम आपको एक लेना ही लेना है, ठीक। और इसमें सेक्शन जो वन बी होगा इसमें उन्नीस लैंग्वेज होंगे, और उन्नीस लैंग्वेज होंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं any other language apart from the those offered in section one A may be chosen. देखिए इसमें से तो एक लेना ही लेना है आपको वन ए इसमें, और जो वन बी है इसमें से आपको ले सकते हैं कोई भी लैंग्वेज सब्जेक्ट, लेकिन जो वन ए में है उसमें से जो आप चूज कर लिए हैं उसको इसमें चूज नहीं करना है। और देखिए इसमें आपको मिलेंगे कितने क्वेश्चन, चालीस, पचास क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें से मात्र आपको चालीस क्वेश्चन ही सॉल्व करने होंगे, राइट। और यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन होगा तो language to be tested through the reading comprehension, देखिए कंप्रीहेंशन टाइप का आपको क्वेश्चन आएगा, ठीक है, नैरेटिव आएगा इसमें, वोकैबुलरी आएगा, ये सब टेस्ट होगा। फोर्टी फाइव मिनट्स का आपका ये टेस्ट होगा, राइट। अब नीचे स्क्रॉल करते हैं इसमें, और नीचे स्क्रॉल करके आपको दिखाते हैं जो सेक्शन सेकेंड होगा ये डोमेन होगा, यानी there are twenty seven domains specific subjects being offered under this section. A candidate may choose a maximum of six domains as desired by the applicable universities. देखिए आपको जिस कोर्स में भी एडमिशन लेना है, जिस यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन लेना है, उसके अनुसार ये सत्ताईस डोमेन में से आप मैक्सिमम छः डोमेन ले सकते हैं, राइट। और इसमें प्रत्येक डोमेन में आपको पचास क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसमें से आपको चालीस क्वेश्चन सही करने, सॉल्व करने होंगे। और देखिए ये एम सी क्यू क्वेश्चन होगा आपका। और जो सबसे बड़ी बात यहाँ पर ध्यान देने वाली है कि जो आपका ये लेवल होगा ये ट्वेल्थ का N C E R T syllabus का लेवल का क्वेश्चन होगा। और यहाँ पे भी आपको प्रत्येक डोमेन के लिए फोर्टी फाइव मिनट्स मिलेंगे, राइट। तो यहाँ से अब नीचे देखते हैं जो सेक्शन थर्ड है, तो सेक्शन थर्ड है तो यहाँ पे देखते हैं for any such under graduate program program being offered by universities where a general test is being used for admission. देखिए ये कहने की बात है कि सेक्शन थर्ड सबके लिए नहीं है भाई, यहाँ पे आपको ध्यान देने की बात है। सेक्शन थर्ड उसी के लिए है जैसे आप अगर किसी स्पेशल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं, हो सकता है किसी का चॉइस हो कि हमको डी यू में लेना है, किसी को जे एन यू में लेना है, किसी को इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में लेना है, किसी को बी एच यू में। अब जिसमें ये अगर सेक्शन थर्ड का जनरल टेस्ट उसमें होता होगा तो उसको तो भाई इसमें अपियर होना होगा, कोई शक नहीं है इसमें, ठीक। और इसमें से आपको पचहत्तर क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें से आपको साठ क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और ये आपका एम सी क्यू क्वेश्चन होगा, जनरल नॉलेज टेस्ट जिसमें करंट अफेयर आ जाएगा आपका, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning आएगा आपका, बेसिक मैथमेटिक कॉन्सेप्ट आएगा, अर्थमेटिक, अलजेब्रा, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन और स्टेट, और यहाँ से आपका जो ग्रेड लॉजिकल रीजनिंग, रीजनिंग आएगा इसमें आपका, और इसमें आपको साठ मिनट का समय मिलेगा, ठीक। तो ये सभी के लिए मैंडेटरी नहीं है, हालांकि जिस यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना है उसका आप जैसे अपडेट आएगा कि उसमें कौन कौन सी सेक्शंस का एग्जाम देना होगा आपको, तो वो सारी चीज़ें हम लोग देख लेंगे। आगे तो यहाँ पे आगे देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो लैंग्वेज तेरह का होगा सेक्शन वन ए, इसमें देखिए तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, मराठी, गुजराती, ओडिया, बंगाली, असामी, पंजाबी, इंग्लिश, हिंदी एंड उर्दू, ये सब्जेक्ट्स हैं लैंग्वेज के। और सेक्शन वन बी का देख सकते हैं यहाँ पे उन्नीस लैंग्वेज है। और डोमेन है आपका, देखिए अकाउंटेंसी, बुक कीपिंग, बायोलॉजी, ये सारे सब्जेक्ट, इकोनॉमिक्स देख सकते हैं लगभग सारे जो भी होगा। यहाँ पे देखिए वो योगा कोर्स, जो भी फिजिकल एजुकेशन में भी एडमिशन लेना चाहता है तो उसका भी इसमें हो जाएगा, राइट। तो फिजिकल एजुकेशन वाले भी इसमें ध्यान देंगे अपना। जो एल एल बी कोर्सेज करेगा, जैसे कि बी एच यू में L L B U जी के अंतर्गत ही आता है, तो उन सब का इसी में होगा, राइट। आगे इसमें स्क्रॉल करके देखते हैं नीचे। अब देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे दिया है a candidate can choose a maximum of any three language from section A and section one B taken together. One of the language chosen needs to be in lieu of domain specific subjects. देखिए आपको यहाँ पे मतलब मैक्सिमम आप कम से कम एक तो सब्जेक्ट आपको करना ही है इसमें लैंग्वेज सब्जेक्ट में से, और मैक्सिमम आप तीन कर सकते हैं, और वो दोनों section one A and section one B में दोनों के साथ लेके तीन सब्जेक्ट कर सकते हैं। Section second offers twenty seven subjects out of which a candidate may chosen a maximum of six subject. देखिए जो डोमेन सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आपको स्पेशली ग्रेजुएशन करना है, तो उसमें से आप सत्ताईस में से छः सब्जेक्ट को चूज कर सकते हैं मैक्सिमम, राइट। और यहाँ पे सेक्शन थर्ड जो होगा कंप्राइज जनरल टेस्ट, तो ये जनरल टेस्ट होगा। For choosing language up to three from a section one A and one B and maximum six subject from section second and general test under section third, the candidate must refer to the requirements of his or intent university. देखिए यहाँ पे बिल्कुल बोला गया है कि जो भी आपका सेक्शन वन, सेक्शन सेकंड और सेक्शन थर्ड है, ये डिपेंड करेगा फुली आपका यूनिवर्सिटीज क्या फोकस करना चाहती है, कौन सा उसको सेक्शन का मार्क्स के आधार पर एडमिशन देना है। हालांकि इसका अलग से अपडेट आएगा तो आपको पैनिक नहीं होना है, वो सारी डिटेल मिल जाएगी। बस आपको करना है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाना है। आगे इसमें देख लेते हैं।
देखिए आगे वही इसमें भी syllabus जो बताया गया है वही है, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा आपका, सेक्शन वन ए सेक्शन वन बी जो भी है यहाँ पे जो मैंने अभी ऑलरेडी आपको बताया। और देखिए अप्लीकेशन तो आपका दो अप्रैल से होगा, लेकिन रजिस्ट्रेशन आपका एक तारीख से ही अवेलेबल हो जाएगा। देखिए हालांकि आपको शुरू में मतलब कि पैनिक होकर के रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, सारी अपडेट्स धीरे धीरे आ जाएंगी, सभी अपडेट्स देख लेना है तभी फॉर्म को भरना है, जल्दीबाजी नहीं करना है आपको। जल्दीबाजी करेंगे तो हो सकता है कि आप मिस्टेक कर दें और एक अच्छा अपॉर्चुनिटी को आप ख़त्म कर देंगे एक ही मिनट में। तो आप परेशान ना हो, जल्दबाजी में फॉर्म को अप्लाई ना करें। आगे अपडेट देख लेते हैं इसमें। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि all questions in various testing areas will be benchmark at the level of class twelfth only. देखिए क्लास ट्वेल्थ का ही आपका होगा, हालांकि मुझे लगता है कि क्लास ट्वेल्थ का लिखा है तो इलेवेंथ का तो नहीं आना चाहिए, फिर भी आपको इलेवेंथ का कुछ पोर्शन देख लेना होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं number of attempts, if any university permits students of previous years of class 12 to be taken admission in the current year also, such students would also be eligible for appearing CUET। देखिए अब ये डिपेंड करता है कि कोई यूनिवर्सिटी कितना अटेम्प्ट देती है। अगर वो ऐसा करती है कि जो पिछले साल ट्वेल्थ पास किए हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर फॉर्म भर लीजिएगा। और चॉइस ऑफ लैंग्वेज यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए जन यहाँ पे लिखा गया है generally the language subject chosen should be the ones that a student has obtained in his latest class twelfth board examination. देखिए इसमें से कम से कम जो एक सब्जेक्ट होगा आपका जो ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, हिंदी इंग्लिश में से कोई भी एक चूज कर सकते हैं, right. However if any university permits any flexibility in this regard, हालांकि देखिए डिपेंड करता है फुल्ली कि जिस यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वो क्या फ्लेक्सिबिलिटी देती है आपकी कि अगर अदर आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं तो फाइनली कोई दिक्कत नहीं है। The same can be exercise under C U E T U G दो हज़ार बाईस also. Candidate must read carefully eligibility requirements. देखिए आपको केयरफुली पढ़ लेना है आपको। और जो सत्ताईस डोमेन सब्जेक्ट हैं offered, the candidate may choose the subject to his choice for biochemistry for the candidate may choose in biology. देखिए यहाँ पे एक आपको अपडेट देख लेना है अपने यूनिवर्सिटी का जिसमें आपको चॉइस है और तभी आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। यहाँ से देख सकते हैं अब कैंडिडेट के लिए कुछ दिया गया है, ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे cuet, इस पर आपको विजिट करते रहना है। तो यहाँ पे मैंने फुल नोटिफिकेशन को आपको समझा दिया है क्या syllabus रहने वाला है, कब से कब आपका ऑनलाइन आवेदन होने वाला है, इन सारी चीज़ों को मैं बढ़िया से समझा दिया हूँ। I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि डिटेल में syllabus को और अलग से हम लोग समझने वाले हैं और जो भी अपडेट्स हैं, कैसे फॉर्म फिलअप करना है, सारी चीज़ों को हम लोग जानने वाले हैं। तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके और अभी के अभी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगा। और मिलते हैं फिर जल्द ही किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।